Hello everyone, welcome back to my channel. मैं डॉक्टर अनीता आज एक नए टॉपिक को डिस्कस करूंगी जो स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, MOOC massive open online course. तो ये जो टॉपिक है ये UGC NET के फर्स्ट paper के लिए और M.ED का जो आपका एजुकेशनल टेक्नोलॉजी का paper है उस सिलेबस में भी ये आपका कंटेंट है। तो इससे पहले भी एजुकेशनल टेक्नोलॉजी की जो आपका सेकेंड Sem में है M.ED के, उसमें level of teaching, phases of teaching, modalities of teaching, ये सारे टॉपिक को हम डिस्कस कर चुके हैं। यदि आपने इन टॉपिक्स को नहीं देखा है और आप ये टॉपिक देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर इन वीडियो को वॉच कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इनका लिंक दिया है, वहाँ से भी आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे Massive Open Online Course. ये डिस्कस करने के बाद आपकी जो एजुकेशनल टेक्नोलॉजी की सेकंड यूनिट है वो यूनिट यहाँ पर ख़त्म हो जाती है, पूरी यूनिट कंप्लीट कर दी गई है। तो अब हम अपने टॉपिक को डिस्कस करते हैं Massive Open Online Course की ये क्या कोर्स है। जैसे कि हम जानते हैं कि जो आजकल न्यू न्यू टेक्नोलॉजी का टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में यूज़ हो रहा है, तो इनके यूज़ होने से हमारे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में भी चेंजेस आए हैं, जिससे कि हमने जो ये टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रहे हैं इससे एजुकेशन का यूनिवर्सलाइजेशन हो रहा है, एजुकेशन का एक्सपेंशन हो रहा है। जो स्टूडेंट्स हैं वो विश्व के किसी भी कोने में बैठकर लर्निंग कर सकते हैं, किसी भी कोर्स में हम एडमिशन ले सकते हैं MOOC के थ्रू। इसे इसका जो Massive Open Online Course इसकी शॉर्ट फॉर्म है, इसका प्रोनाउंसिएशन MOOC होगा, तो हम इसके थ्रू एडमिशन ले सकते हैं। और जो हम यदि प्रेजेंट सिनेरियो की बात करते हैं तो नई नई टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही हैं, जैसे कि ये जो हम बात कर रहे हैं Massive Open Online Course ये, और वेब टूल हमारे हैं, मॉड्यूल जो मॉडल हैं, मॉड्यूलर हैं, और वर्चुअल एनवायरनमेंट क्लासरूम। तो हम पहले हम डिस्कस करेंगे Massive Open Online Course कि ये कोर्स क्या होते हैं। तो अब इसका मीनिंग जान लेते हैं। जैसे कि आप ये देख रहे हो spelling M double O C, M massive, massive का मतलब बहुत बड़ा, लार्ज, यानी कि यहाँ पर लार्ज स्टूडेंट्स यहाँ पर एक साथ पढ़ सकते हैं, थाउजेंड लोग एक साथ पढ़ सकते हैं। ओपन, ओपन का मतलब anyone anywhere can register for this course. इस कोर्स के लिए कोई भी कहीं पर भी इसमें एडमिशन ले सकता है। ये ओपन है सभी के लिए, सभी के लिए खुला है, चाहे आप विश्व के किसी भी कोने में हैं। ये आपके लिए फ्री भी है, ओपन का मतलब फ्री भी है, लेकिन इसमें कुछ कुछ कोर्स ऐसे हैं जो कि जिनकी जो पेड हैं, लेकिन उनका पेड जो फीस है वो ज़्यादा नहीं है, वो अफोर्डेबल है। इसके बाद आपका ओ से ऑनलाइन हुआ, तो यहाँ पर जो कोर्स हैं आपके वो ऑनलाइन कोर्स अवेलेबल होंगे। इसके लिए आपको ये वेब बेस्ड कोर्स होंगे और इसके लिए आपको इंटरनेट की नॉलेज होना चाहिए, इंटरनेट होना चाहिए आपके पास। तो इसके बाद course MOOCs are very similar to most online college course. तो ये जो है आपके बहुत सारे कोर्स हैं, किसी भी कोर्स में आप वहाँ पर एडमिशन ले सकते हो। वहाँ आप यदि MOOC की वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पर देखेंगे एक सिलेबस की लिस्ट है, उस लिस्ट में आप जाएंगे और उस लिस्ट में से जो आपको जो इंटरेस्टिंग है आपके लिए, जो आपके लिए बेनिफिशियल है, उस कोर्स को आप चुन सकते हैं। इस तरह से मैसिव लार्ज ओपन सभी के लिए खुला है और फ्री भी है, ऑनलाइन है ये और बहुत सारे कोर्स अवेलेबल हैं। अब देख लेते हैं कि है क्या ये। Massive open online course are free online course available for anyone to enroll. जैसा ही बताया कि ये सभी के लिए अवेलेबल है, यहाँ पर हम एनरोल अपने आप को करा सकते हैं। ये जो यहाँ इस यहाँ पर जो कोर्स अवेलेबल हैं वो फ्लेक्सिबल हैं, फ्लेक्सिबल वे टू लर्न है। हम यहाँ पर न्यू स्किल सीखते हैं, advance your career and delivery quality educational experience at scale. Millions of people around the world use MOOCs to learn for a variety of reason. तो यहाँ पर मिलियंस ऑफ पीपल, मैसिव का मतलब ये है कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे स्टूडेंट एक साथ पढ़ सकते हैं। जो कोर्स हैं उन कोर्स की बहुत सारी वेराइटीज़ हैं। कैरियर डेवलपमेंट का है, आप अपने आप को अपनी स्किल्स को डेवलप कर सकते हो और अपने आप को कॉलेज के लिए प्रिपेयर कर सकते हो। लर्निंग, यहाँ पर बहुत लर्निंग है, life long learning, corporate e-learning और ट्रेनिंग। यहाँ पर जो कोर्स हैं यहाँ पर सभी तरह के कोर्स अवेलेबल हैं। वो कोर्स जो हैं उस लिस्ट में गिवन हैं। तो जो MOOC के माध्यम से जो स्टूडेंट्स हैं वो अब जो उनका सब्जेक्ट एक्सपर्ट है उससे कांटेक्ट कर सकता है, बहुत सारे कोर्स की जानकारी उसको मिल सकती है, वहाँ एडमिशन ले सकता है और उस लिस्ट में से जो लिस्ट दी हुई है उस लिस्ट में से अपने अकॉर्डिंग कोर्स को वो सेलेक्ट भी कर सकता है। अब इसके बाद देख लेते हैं इसकी हिस्ट्री क्या है MOOC की। जो जो टर्म MOOC है वो कॉइंड हुआ था 2008 में। ये किया था डेव कॉर्मियर ने, जो कि University of Prince Edward Island in Canada के थे, और उन्होंने एक कोर्स था कनेक्टिविज्म और कनेक्टिविटी नॉलेज, जिसके की ये शॉर्ट फॉर्म हो जाती है सी सी के जीरो एट। इसको सी सी के जीरो एट भी कहा जाता है। तो इसकी शॉर्ट फॉर्म है और फुल फॉर्म है इसे कनेक्टिविज्म और कनेक्टिविटी नॉलेज। सबसे पहले 25 स्टूडेंट ने इस कोर्स में आ, आ, अपने आप को एनरोल कराया, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ मैनिटोबा में, और उसके बाद 2300 के अराउंड में यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। ये कोर्स जो है ऑनलाइन कोर्स है, इस ऑनलाइन कोर्स में बाद में ये पार्टिसिपेट किया। तो यहाँ पर हमें ये पता चल गया कि जो ये MOOC है हमारा, इसके थ्रू हम बहुत सारे करिकुलम हैं उन करिकुलम को इजीली वहाँ पर देख सकते हैं और घर बैठे ही इन कोर्स में हम एडमिशन ले सकते हैं, अपने आप इसको एक्सेस कर सकते हैं, करिकुलम को चूज़ कर सकते हैं और जो हमारे इसके थ्रू ही हम जो हमारे रिसोर्सेज हैं उन रिसोर्सेज का पूरा यूटिलाइज़ कर सकते हैं और हमें जो हमारे करिकुलम है उसकी यूटिलिटी और जो हमारी लर्निंग के जो ऑब्जेक्टिव हैं उसको डिसाइड कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है ये हमें फ्री फैसिलिटी अवेलेबल होती है। तो इस तरह से जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं जिससे कि वो अपनी रुचि और क्षमता के अनुसार अपने भविष्य को संवार सकते हैं। और जो मॉक के द्वारा जो स्टूडेंट्स हैं किसी भी करिकुलम की एजुकेशनल मटेरियल को ऑनलाइन ले सकते हैं, ऑनलाइन उनको मिल सकता है। इसी तरह से सभी प्रकार के करिकुलम की उनको जानकारी अपने मोबाइल या कंप्यूटर या लैपटॉप के थ्रू वो ले सकते हैं। ये ऑनलाइन सर्विस होने के कारण इसका जो सारा मटेरियल है स्टूडेंट्स तक शीघ्रता से पहुंच जाता है। अब देखते हैं इसकी characteristics क्या हैं। सबसे पहले यह है इसकी यूजिंग वेब फॉर्मेट। तो यहाँ पर जो MOOC कोर्स है इसके लिए आईसीटी की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। आईसीटी की नॉलेज होनी चाहिए क्योंकि यहाँ पर स्टूडेंट्स को online videos, online lecture provide provide किए जाते हैं। जो हमारा क्लासरूम है वो वर्चुअल क्लासरूम एनवायरनमेंट होता है। टीचर्स अपने स्टूडेंट्स के लिए लाइव सेशन ऑर्गेनाइज करते हैं और यहाँ पर स्टूडेंट्स के लिए भी ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी होती है कि वे अपने टीचर्स के साथ टच में रहते हैं। तो इस तरह से ये वेब फॉर्मेटिंग है एक तरह से। दूसरा है इसका कोलैबोरेटिव लर्निंग। कोलैबोरेटिव लर्निंग किस तरह से है, यहाँ पर स्टूडेंट्स को लर्निंग कराई जाती है। तो यहाँ पर जो इस, ये ऐसा नहीं है कि टीचर ने वीडियो भेज दिया अपने लेक्चर का, ख़त्म हो गया, नहीं, टीचर जो है स्टूडेंट से स्टूडेंट्स का पार्टिसिपेशन कराते हैं, ग्रुप डिस्कशन भी कराया जाता है, क्वेश्चन आंसर सेशन भी होता है, उनको असाइनमेंट भी दिया जाता है। इसके लिए क्या करते हैं, इनके ग्रुप बना दिए जाते हैं। तो उस ग्रुप में ही ये सारी एक्टिविटीज़ होती रहती हैं जिससे कि स्टूडेंट्स की ग्रूमिंग होती है। उसके बाद है असेसिंग नॉलेज। यहाँ पर जो स्टूडेंट्स की नॉलेज को एनहेंस करने के लिए मॉड्यूल तैयार किए जाते हैं, प्रोग्राम टेस्ट होते हैं, ऐसे क्वेश्चन, ऐसे टाइप क्वेश्चन बच्चों को दिए जाते हैं। और इसमें क्या है, जो इन, इससे क्या है कि जो जिस कोर्स में एडमिशन ले रहे हैं उस कोर्स का साथ साथ में इवेल्युएशन भी होता रहता है। यहाँ पर जो कुछ कोर्स हैं इनके वो सर्टिफिकेट उसमें इशू होते हैं, कुछ कोर्स में सर्टिफिकेट इशू नहीं होते हैं। और ये वैसे तो फ्री है लेकिन कुछ कोर्स ऐसे हैं जिनमें थोड़ा बहुत ये पे होता है, पेड करना पड़ता है। और उसके बाद है आपका टाइम लिमिट। टाइम लिमिट समय सीमा क्या होती है, जो मॉक है जब ये स्टार्ट डेट और एंड डेट भी स्पेसिफाइड करता है कि इस, इस कोर्स की स्टार्ट डेट क्या रहेगी और एंड डेट क्या रहेगी। उसी के बीच में ही ये वीकली बच्चों के पास जो हमारा कंटेंट है उस कंटेंट को भेजते हैं, जैसे कि डॉक्यूमेंट हो गए आपके, वीडियोस, एक्सरसाइज, तो एवरी वीक ये भेज दी जाती हैं। और स्टूडेंट्स को ईमेल के थ्रू भी अपडेट किया किया जाता है और वीकली क्लासेस होती हैं। इस तरह से इनका एक टाइम बाउंड होता है, उस टाइम में ही स्टूडेंट से इस कोर्स को उन्हें कराना होता है। ये तो थी हमारी characteristics. इसके बाद हम देखते हैं कि MOOC के बेनिफिट क्या होंगे। Offer a variety of subject, जैसे कि अभी बताया कि जो MOOC की वेबसाइट है वहाँ पर लिस्ट दी हुई है, उस लिस्ट बहुत, उसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, बहुत सारे आपका जो है कोर्स हैं। उन कोर्स में से जो आपके अकॉर्डिंग है कोर्स, उस कोर्स में आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो उस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप उसमें जो उसमें क्वेरीज पूछी जाएंगी उसको फिलअप करेंगे तो वहाँ पर आप एडमिशन ले सकते हैं। ओपन टू एवरीवन, सभी के लिए है ये, ओपन है सभी के लिए, कहीं भी आप इसको एक्सेस कर सकते हैं, आपके पास लैपटॉप, कंप्यूटर या मोबाइल से भी कर सकते हैं। इस तरह से है मोर कंफर्टेबल लर्निंग एनवायरनमेंट, क्योंकि यहाँ पर हमें अपने अकॉर्डिंग ही सीखना है, किसी की किसी की तरह कोई बाउंडेशन नहीं है कि हमें उस जगह वहाँ कॉलेज में जाना है, वहाँ जाके बैठना है और लेक्चर लेना है। तो यहाँ पर जो कंफर्टेबल एनवायरनमेंट है वहीं पर आपको ऑनलाइन सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो रही हैं। सेल्फ डिसिप्लिन एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो जो स्टूडेंट्स है उसे खुद की वो खुद रिस्पॉन्सिबल होता है कि मुझे इतने टाइम में ये कोर्स ख़त्म करना है, वो सेल्फ स्टडी करता है, उसके अंदर सेल्फ डिसिप्लिन मेंटेन होता है और वो रिस्पॉन्सिबल भी होता है। Learn from peers around the world, और इससे क्या है कि वो सबके साथ जो ग्रुप बना दिए जाते हैं तो सबके साथ कनेक्ट भी रहता है और पार्टिसिपेशन सबके साथ होता है, तो इसके थ्रू डिस्कशन भी होता है। इससे क्या है, सोशल नेटवर्किंग भी बढ़ती है और वो जो है ये जो इस तरह के इनके ग्रुप होते हैं ये just like a real classroom, you will learn from your peers and possibly broaden your world view too. इसके बाद है आपका MOOCs are available in different language. ये डिफरेंट लैंग्वेज में भी MOOCs जो है कि MOOCs are a free way to learn a new language at your own pace. उसके बाद इम्प्रूव योर टेक्निकल स्किल, यहाँ पर ये आपका ऑनलाइन कोर्स है। ऑनलाइन कोर्स के लिए आपके पास वीडियो लेक्चर आ रहे हैं, इस तरह से आपको असाइनमेंट भी वहाँ पर भेजने हैं, अपने क्वेश्चन आंसर, आपका ग्रुप डिस्कशन किस तरह से हो रहा है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपकी टेक्निकल स्किल भी इम्प्रूव होती है। इसके बाद जो और भी इसके बहुत सारे ऐसे बेनिफिट्स हैं कि हमें न्यू नॉलेज मिलती है और इससे क्या है जो ये है खर्चीला भी कम है। इसके थ्रू जो है फ्री करिकुलम तैयार किए जाते हैं स्टूडेंट्स के लिए, फ्री करिकुलम है। कुछ करिकुलम के लिए कुछ थोड़ी सी जो अफोर्डेबल फ़ीस है वो डिसाइड की गई है और इस तरह से ये एक जो है हमारा मितव्ययी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया हम इसे कह सकते हैं। अतः इस जो ये MOOC है इससे स्टूडेंट्स बिल्कुल इजीली सीख लेते हैं और अपने आप को अपडेट भी करते रहते हैं।
तो ये हो गए हमारे बेनिफिट। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि जो एक तरफ बेनिफिट होते हैं तो कुछ हमारे नुकसान भी होते हैं। यदि किसी के पास आईसीटी की बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो वो mooc डॉट कॉम को ढूंढ ही नहीं पाएगा और वो करिकुलम को देख भी नहीं पाएगा। और यदि मान लीजिए कहीं इंटरनेट की फैसिलिटी नहीं है तब भी उसके साथ परेशानी होगी। लेकिन फिर भी आ, अब अब आज के सिनेरियो में आईसीटी का यूज़ होना बहुत आसान भी हो गया है और सब ज़रूरी भी है हम सब के लिए। इसके बाद हम देखते हैं MOOCs Programme in India कि इंडिया में कौन कौन से MOOCs प्रोग्राम हैं। University Grant Commission along with the HRD जो UGC है और एचआरडी एचआरडी मिनिस्ट्री है, इन्होंने MOOC प्रोग्राम को लॉन्च किया इंडिया में हायर सेकेंडरी और बैचलर्स एंड मास्टर डिग्री इन सब के लिए। This will cover a wide range of subject that may or may not be taught in regular campus studies. तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं कि जिन्हें हम कोर्स में हम एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद a new portal of MOOC named Study Web of Active Learning for Young Aspiring Minds, in short SWAYAM. स्वयं का नाम आप सबने सुना होगा। तो स्वयं की शॉर्ट फॉर्म, ये स्वयं जो शॉर्ट फॉर्म में है, इसकी फुल फॉर्म है Study Webs of Active Learning for Young Aspiring Minds. तो ये भी अभी लॉन्च हुआ है, आपके ये UGC NET के सिलेबस में भी है ये। इस इस set to present students with an opportunity to study anything from a list of 2000 course out of which 200 currently available for registration, audio visual medium, जो यहाँ पर 200 कोर्स अवेलेबल हैं और ये इसका जो मीडियम होगा वही आपका ऑनलाइन मीडियम है, ऑडियो विजुअल मीडियम है, इलस्ट्रेशन है, research and case study with self assessment are few of the medium chosen to approach the study of this course. इसके बाद to provide further information on SWAYAM and MOOCs in general, professor एक जो कि इसके जनरल प्रोफेसर हैं ए के बख्शी, चेयरमैन हैं आपके E-Learning के, तो उन्होंने ये कहा these online course have been developed by a team of senior academician and are expected to enhance the gross enrollment ratio in higher education without compromising with the quality. These course will also help in widening the digital divide in the country. यहाँ पर जो ए के बख्शी हैं इन्होंने ऑनलाइन कोर्स की इम्पोर्टेंस को बताया है कि ऑनलाइन कोर्स कितने बेनिफिशियल हैं और ये हम किस तरह से कर सकते हैं। ये तो थे हमारे इंडिया की बात। अब जो इंडिया और अब्रोड में है उसकी बात करते हैं। यहाँ सबसे पहले है नेपटेल, इंडिया का है ये, Indian Institute of Technology IITS और Indian Institute of Science IICS, इन दोनों ने मिलकर इस कोर्स को बनाया। यहाँ पर जो प्लेटफॉर्म है उस प्लेटफॉर्म की बात कर रहे हैं, which requires no registration are free. यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की कोई फ़ी नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है यहाँ पर ये। इसके बाद आपका आता है विज, जो कि इंडिया और यूएसए दोनों का है और इसमें जो इंडिया है दोनों का कोर्स है ये वाला। India offer this course through this platform which requires registration fees to study course afford by them. ये इस यहाँ पर जो इसमें एडमिशन लेने के रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, लेकिन वो अफोर्डेबल होगी, ज़्यादा फीस नहीं होगी। इसके बाद है ओपन टू स्टडी, इसका यहाँ पर भी यही प्लेटफॉर्म है MOOC के अकॉर्डिंग ही, और ये इस ऑस्ट्रेलिया में ही है। उसके बाद है कोरेसेरा, इस ये इस ये इसका जो है हेडक्वार्टर ये यूएसए में है। उसके बाद आपका एडेक्स, एडेक्स भी यूएसए का है। और उसके बाद है यूडमी, इसके आप शायद आपको एड भी देखने को मिले होंगे। इसका headquarter of this platform for online course is based out of USA. तो इस तरह से हमने देखा कि जो हमारे ये कोर्स कौन-कौन से कोर्स हैं। तो यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा कि जो हमारा MOOC है, मैसिव ओपन ऑनलाइन, यहाँ ये यहाँ पर बहुत सारे कोर्स अवेलेबल हैं। तो इन कोर्स को जो कोई भी स्टूडेंट्स इन घर बैठे इन कोर्स को कर सकता है, उस लिस्ट में जो लिस्ट दी हुई है उस लिस्ट में जाकर, और यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं वो सब्जेक्ट एक्सपर्ट के साथ कांटेक्ट में रहते हैं, उनसे सीख सकते हैं और उन उनसे जानकारी ले सकते हैं। और इसके थ्रू जो है जितने भी रिसोर्सेज हैं उन रिसोर्सेज का यूज़ होता है, करिकुलम की यूटिलिटी पता चलती है, और जो एजुकेशन रिसर्च से संबंधित का, काम है वो भी यहाँ, यहाँ पर फ्री अवेलेबल कराए जाते हैं। मैसिव मतलब कि बहुत बड़ा, ओपन फ्री है सभी के लिए, ओपन है, कोई भी पढ़ सकता है, ऑनलाइन कोर्स अवेलेबल है और बहुत सारे यहाँ पर कोर्स हैं। इस तरह से उम्मीद है कि आपको यहाँ समझ आ गया होगा। यदि आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप उस क्वेरी को पूछ सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।